ये पैगाम है भारत के हर कंटेंट क्रिएटर के नाम।
जय भीम जय भीम बड़ा सीधा हसीन जय भीम जय भीम।
Jai Bhim app available on the Play Store and Apple App Store now.
Noratram Loroli आप देखना शुरू कर चुके हैं Ambedkarite People's Voice. Bahujan Samaj Party इस आज पांचवें चरण में कहां खड़ी है, कितनी सीटों पर जीत सकती है, कितनी सीटों पर मजबूत है। दरअसल 2017 के अगर लोक विधानसभा के चुनाव देखें तो बहुजन समाज पार्टी यहां पर मात्र तीन सीटों पर ही सिमट गई थी। भारतीय जनता पार्टी 40 सीटों पर, और आपको बता दें कि 40 से ज़्यादा सीटें उनकी थी, और समाजवादी पार्टी मात्र पाँच सीटों पर, यानी विपक्षी पार्टियां ज़्यादा सीटें नहीं जीत पाई थी। कांग्रेस पार्टी एक सीट जीत पाई थी, यानी कि सपा, बसपा, कांग्रेस ये तीनों मिलाकर ही नौ सीटें निकाल पाई थी इन इकसठ सीटों में से। बाकी आपको बता दें कि बीजेपी और उनके निर्दलीय वगैरह ये निकाल कर ले गए। दरअसल जो भी हो, इस बार के विधानसभा चुनाव में हालात बदले हैं। बीजेपी के प्रति लहर भी कम है, आक्रोश ज़्यादा है। बसपा अपने तरीके से चुनाव लड़ रही है, नाराजगी लोगों में उसके प्रति नहीं है। समाजवादी पार्टी के प्रति भी आपको बता दें कि उतना आक्रोश नहीं है। तो ऐसा में आपको बता दें कि परिणाम सुधरने की आशंका जताई जा रही है। खबर यह है कि बीजेपी का आक्रोश किस पार्टी की तरफ जाएगा, बसपा की तरफ या सपा की तरफ। इसमें आपको बता दें कि एक फैक्टर होता है कि मुस्लिम समाज किसकी तरफ जाएगा। तो पिछले कुछ दिनों में देखने को मिला है कि समाजवादी पार्टी की टिकट वितरण की प्रणाली से और ओवैसी के आने के बाद जो उनके द्वारा कही जा रही बातों से मुस्लिम समाज कहीं ना कहीं प्रभावित हुआ है और वो दूसरी पार्टियों की तरफ रुख कर रहा है और खास तौर से उन्हें वोट देने की कोशिश भी कर रहा है। बात बहुजन समाज पार्टी की करें तो बहुजन समाज पार्टी अयोध्या में भी ठीक ठाक है, चित्रकूट में करेगी, अमेठी में ज़्यादा संभावना ही नहीं है, और कौशाम्बी में BSP मानी जाती रही है, श्रावस्ती BSP का गढ़ है, सांसद भी है यहाँ से, बहराइच में ठीक ठाक रहेगा। गोंडा के अंदर भी आपको बता दें कि ज़्यादा संभावना भी नहीं कह सकते, कम काफ़ी। और प्रतापगढ़ जो क्षेत्र है वो राजा भैया का और इनका क्षेत्र आता है, तो इस क्षेत्र के अंदर मुकाबला कांटे का रहेगा, देखना दिलचस्प होगा कि किधर जाएंगे। रायबरेली में एक सीट है तो उसका ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते। सुल्तानपुर की सीटें पर भी BSP ठीक ठाक प्रदर्शन करती नजर आती है, क्योंकि इन सीटों पर BSP ने वोट प्रतिशत अच्छा हासिल किया है पिछले 2000 सीट के अंदर भी। तो यानी कि 12 जिलों के अंदर में से छह जिले ऐसे हैं जिनमें BSP बहुत मजबूती से लड़ रही है, दो तीन जिले ऐसे भी है जहां पर आपको बता दें कि वो ठीक ठाक स्थिति में। तो इन आंकड़ों को ऐसे अंदाज लगाया जा सकता है कि बहुजन समाज पार्टी पिछले साल 2017 के मुकाबले कहीं ज़्यादा बेहतर तरीके से है वो एक तरीके से परिवर्तन लेकर आएगी और बेहतरीन तरीके से उनको थोड़ा अच्छा है, पिछले साल के मुकाबले अच्छी सीटें इस क्षेत्र के अंदर मिलती नजर आएगी। क्योंकि एक साथ इस तरीके से आंकड़ा नहीं लगाया जा सकता कि इकसठ सीटों में से कितनी सीटें मिलेगी, लेकिन इस बात का अंदाजा लगाया जा सकता है कि पिछले बार से बहुजन समाज पार्टी अच्छा प्रदर्शन भी करेगी, अच्छे वोट प्रतिशत भी हासिल करेंगे। मिलेंगे इस वीडियो में अपडेटों के साथ, तब तक आप चले थे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर करना बिल्कुल।